हेलो फ्रेंड्स, जीवन में समस्याएँ आती हैं, ये ज़्यादा सोचने का विषय नहीं है, बल्कि सोचने का विषय ये है कि आप उन समस्याओं से निपटते कैसे हो, उन समस्याओं को हल करने का आपका तरीका क्या रहता है। क्योंकि भाई लाइफ है तो प्रॉब्लम्स भी आएंगी, लेकिन अगर उन समस्याओं से निपटने का आपका तरीका सही रहेगा तो सभी समस्याओं का समाधान भी निकलेगा और कोई भी प्रॉब्लम आपको परेशान नहीं कर पाएगी। आज की कहानी इसी टॉपिक पर आधारित है, तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक बार आचार्य विनोबा भावे जी से मिलने के लिए एक कॉलेज के कुछ स्टूडेंट्स आए। अब काफ़ी देर तक आचार्य जी और उन छात्रों के बीच बातें होती रहीं। उसके बाद आचार्य जी ने उन छात्रों को कागज़ के कुछ टुकड़े दिए। कागज़ के उन टुकड़ों पर कुछ आउटलाइंस बनी हुई थी, कुछ आकृतियां बनी हुई थी। विनोबा भावे जी ने उन छात्रों से कहा कि तुम सभी छात्रों को दो-दो मिनट दिए जाते हैं और इन दो मिनट के अंदर तुम्हें इन कागज़ के टुकड़ों से इंडिया का मैप बनाना है, भारत का नक्शा तैयार करना है। अब सभी छात्रों ने इंडिया का मैप बनाने की कोशिश की, लेकिन कोई भी छात्र उन कागज़ के टुकड़ों से दो मिनट के अंदर इंडिया का मैप नहीं बना पाया। अब वहाँ पर एक छात्र बैठा हुआ था जो बड़े शांत स्वभाव का था और सारी एक्टिविटीज़ को बड़े ध्यान से देख रहा था। जब उसका नंबर आया तो उसने दो मिनट से पहले पहले, यानी कि विद इन वन मिनट, लगभग एक मिनट में ही कागज़ के उन टुकड़ों से इंडिया का मैप बना दिया। अब सब लोग बड़े आश्चर्य में थे। आचार्य जी ने उससे पूछा कि भाई तुमने इतनी जल्दी ये कारनामा कैसे कर दिखाया? अब उस छात्र ने उत्तर दिया कि आचार्य जी, इन कागज़ के टुकड़ों पर मुझे दो आकृतियां नजर आईं, एक तो इंडिया का मैप और दूसरा एक मानव की आकृति। अब मैंने जो मानव की आकृति वाली आउटलाइन थी उसको आपस में मिला दिया तो मानव की आकृति भी बन गई और इंडिया का मैप भी। अब सभी लोग उसकी बुद्धिमानी पर बड़े खुश थे, सबने उसकी तारीफ की। तो दोस्तों, ये छोटी सी कहानी हम लोगों को बहुत बड़ी बात सिखाती है। ये कहानी सिखाती है कि एक ही समस्या के कई सारे समाधान हो सकते हैं। इसलिए जब भी लाइफ में कोई प्रॉब्लम आए, कोई समस्या आए, तो सबसे पहले उस समस्या को समझो और फिर देखो कि इसका समाधान कैसे निकाला जा सकता है। अगर आप बुद्धिमानी से सोच समझकर किसी समस्या का समाधान निकालोगे तो निश्चित रूप से उस समस्या का समाधान निकलेगा और कोई भी समस्या इतनी बड़ी आपको नहीं लगेगी जो आपको परेशान कर दे। तो दोस्तों, यही थी आज की कहानी। आई होप आपको पसंद आई होगी। अगर कहानी आपको ठीक लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.